हेलो फ्रेंड्स वागत है आपका इस वीडियो में इस सेक्शन में हम लोग स्पेलिंग एरट को देखेंगे जो sscmts के English section का एक बहुत ही महत्पुन टॉपिक है तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखिएगा बहुत ही महत्पुन spellings पे concentrate किया जाएगा जो आने वाले examination में बहुत ही महत्पुन रहेगा तो आए शुरू करते हैं पहली spelling है इसका अर्थ होता है इसका अर्थ होता है इसका प्रियोग इंग्लिस में नाउन के रूप में यानि संग्या के रूप में होता है बहुत ही महत्पुन spelling यार रखेगा नेक्ट इस पहलेंगे जियो पार्डस जेए ओपी आर डी ओ यूएस जिसका अर्थ होता है आपत्ति यूप्त जो पार्डस एक एड्जक्टिव है विसेशन के रूप में इसका प्रियोग होता है नेक्ट स्पैलिंग है मैशिक में डबल ऐसे सी आरी मैसिकर क अर्थ नर संगहार होता है यह एक नाउन है यानि संग्या के रूप में इसका प्रियोग होता है नेक्ट स्पैलिंग है और ब्रियम ओ डबल पी आरो बी आराई यूम जिसका अर्थ होता है गाईज अप यस यह भी एक नाउन है यानि संग्या के रूप में इसका हलोता है से आर्थ होता है सदस्यों की निश्चित संख्या जेए वि एक नावन है संगयाच के रूप में इसका प्रीयोग में प्रियोग होता THIS जिसका अर्थ होता है स्रिस्ट या प्रधान ये भी एक नाउन है गाईज इसका भी संग्या के रूप में इंग्लिस में प्रियोग होता है अगला वर्ड है पाइवरिया पी वाई ओ डबल आर एचो एए बहुत ही महत्पुन स्पेलिंग है गाईज पाइडिया दातों के एक बिमारी है नाउन के रूप में इसका इंग्लिस में प्रियोग होता है अगला वर्ड है साइकोलोजी पी एस वाई सी एचो एलो जी वाई जिसका अर्थ होता है मनो विज्ञान मन का विज्ञान इसका भी नाउन के रूप में यानि संग्या के रूप में इंग्लिस में प्रयोग होता है इसका अर्थ होता है निरासावाद ये भी एक नाउन है गाईज संग्या के रूप में इंग्लिस में प्रयोग होता है अगला वर्ड है गाईज questionnaire Q-U-E-S-T-I-O-N-A-I-R-E इसका अर्थ होता है प्रस्णों का समुह यह भी एक संग्या सब्द है अगला वर्ड है remembrance R-E-M-E-M-B-R-A-N-C-E इसका अर्थ होता है यादगार यह भी एक नाउन है संग्या की रूप में इंग्लिस में प्रियोग होता है अगला वर्ड है वैपोराइजेशन भी ए पी ओ आर आई जेड़े टी आई ओम का इस वैपोराइजेशन में जेड और एस को लेकर कंफियोजन रहता है इसका अर्थ होता है वास्पी करन यह भी एक नाउन है बहुत ही म यह एक एड़ेक्टिव है यानि वी सेशन के रूप में इंग्लिस में इसका प्रियोग होता है अगला वर्ड है स्यूडोलोजिस्ट पी एस सी यू डी ओ लो जी आई एस्टी का इस स्यूडोलोजिस्ट का अर्थ असत्य वक्ता यानि की जूड बोलने वाला होता है यह भी एक नाउन है यानि की संग्या है इंग्लिस में संग्या के रूप में इसका प्रियोग होता है नेक्स्ट वर्ड है और वीडियोज देखने के लिए दोस्तों चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें आप सभी का धन्यवाद